दोस्तों स्वागत है आप सबका India number fantasy cricket Guru YouTube channel पर। गाइस आज सुपर संडे है और सुपर संडे को आईपीएल के दो बड़े मैच खेले जाएंगे। पहला मैच RR vs SRH और सेकंड मैच भाई मुंबई वर्सेस आरसीबी। तो यहां पर मैं आपसे इस मैच के बारे में बात करूंगा। बाकी जो सेकंड वाला मैच है उसका वीडियो आपको एग्जैक्ट 11 बजे मिल जाएगा, सारे लोग देख लीजिएगा 11 बजे। तो इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मेरी तरफ से उन भाइयों को बहुत बहुत बधाई जिन्होंने इस वीडियो को सबसे पहले लाइक और कमेंट करके देखने पर पचास हजार रुपए का गिव अवे फ्री में जीत लिया। जी हां, कुछ भी नहीं करा, जस्ट वीडियो को सबसे पहले लाइक कमेंट करके पूरा देखा है। तो अगर आप भी सबसे पहले वीडियो को लाइक कमेंट करके पूरा देखने पर एक लाख रुपए तक जीतना चाहते हो तो भाई उसका सिंपल सा फॉर्मूला है, नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, सबसे पहले सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन दबा दो। अब सब्सक्राइब करने का बेनिफिट ये होगा कि आगे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा, मैं रोजाना वीडियो अपलोड करता हूं मॉर्निंग में सात बजे, तो आगे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा, और सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा तो भाई सबसे पहले आकर के वीडियो को लाइक कमेंट करके पूरा भी आप ही देखोगे, ठीक है। तो बहुत आसान है, सबसे पहले वीडियो को लाइक कमेंट करके पूरा वीडियो देख करके एक लाख रुपए जीतना। अगर आपने अभी भी सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी सब्सक्राइब कर लो, फ्री में सब्सक्राइब हो रहा है, अट्ठारह लाख से ज्यादा लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है, ठीक है। और प्लीज यार जो नीचे आपको लाइक का बटन दिख रहा है ना, इसको दबा दो। कल आप लोगों ने तीस हजार लाइक दिए हैं, आज उससे ज्यादा होने चाहिए, और ये ज्यादा तभी होंगे जब सारे भाई मिलके लाइक करेंगे, ठीक है। जल्दी लाइक कर दो, उम्मीद करता हूं लाइक कर दिया होगा। अब गाइस बात करें मैच के बारे में, RR vs SRH का मैच साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा। यहां पर मैं आपसे एक बार फिर वीडियो में एक एक चीज पे बात करूंगा कि कौन रन बनाएगा, कौन विकेट निकालेगा, किसको टीम में रखना चाहिए, किसको नहीं रखना चाहिए, जिससे कि कल की तरह कल की तरह एक बार फिर से हमारी एफसी फैमिली करोड़ों रुपए जीत ले। कल फिर हमारी एफसी फैमिली ने Vision11 पे डेढ़ करोड़ रुपए की विनिंग करी है। यार आप लोग कमाल कर रहे हो, मतलब मजा आ रहा है आप लोगों की विनिंग्स देख करके, ठीक है। अभी आगे मैं आपको भी दिखाऊंगा किस तरीके से आप लोग विन कर रहे हो Vision11 पे, ठीक है। तो कल की तरह अगर फिर से विन करना है, फिर से आपको लाखों कमाने हैं, फिर से करोड़ों कमाने हैं, तो भाई ये अठारह बीस मिनट का वीडियो है, पूरा देख लीजिएगा। एक एक प्लेयर का आपको बता दूंगा, पिच का बता दूंगा, ग्राउंड का बता दूंगा, ठीक है। फिर जो आपकी टीम बनेगी आप किसी को भी इजीली हरा दोगे, ठीक है। तो बात करें मैच के बारे में, शाम को साढ़े तीन बजे मैच खेला जाएगा। अब यहां पर जैसे मैं आपको बोल रहा हूं सारी चीजें एक्सप्लेन कर दूंगा, कौन रन बनाएगा, कौन विकेट निकालेगा, बट फाइनल टीम तो टॉस के बाद ही बननी है। तो टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम है, जिस साथ मैं लाखों इन्वेस्ट करता हूं, जिस साथ मैं लाखों विन करता हूं, वो फाइनल टीम अगर आपको चाहिए तो उसके लिए छोटा सिंपल सा काम करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? ये Fantasy Cricket Guru मेरा टेलीग्राम चैनल है, नौ लाख से ज्यादा लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है। यहां पर मैं टॉस के बाद हर मैच की फ्री में टीम डालता हूं और यहां पर आपको रोजाना फ्री गिवअवेज भी मिलते हैं। आज भी, आज भी आपको दस लाख रुपए के फ्री गिव अवे मैंने टेलीग्राम पर डाले हुए हैं।
मतलब अगर आपके पास पैसे नहीं है और आपने टेलीग्राम ज्वाइन किया हुआ है तब भी आप लाखों रुपए फ्री में कमा सकते हो। तो अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, कमेंट सेक्शन में जाओ, दोनों जगह पर मैंने Fantasy Cricket Guru Telegram channel का लिंक दे रखा है। लिंक पे जाओगे, क्लिक करोगे, यहां पहुंच जाओगे और ज्वाइन कर लोगे। अगर बाई चांस लिंक से ज्वाइन नहीं हो रहा तो आप टेलीग्राम पे सर्च करना Fantasy Cricket Guru, blue tick verified channel मिलेगा। फेक चैनल ज्वाइन मत कर लेना, ब्लू टिक वेरीफाइड चैनल मिलेगा, ज्वाइन कर लेना, बहुत सिंपल है। उसके बाद फिर आपको free team, free giveaways, free tips, free winning proof सब कुछ यहाँ पे मिलने वाला है। तो जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो, बाद में पूरा वीडियो देख लेना। अब गाइस मैच के बारे में बात करें, बट उसके पहले मैं आपको कल की विनिंग्स दिखा देता हूँ, किस तरीके से आप लोग Dream11 पे विन कर रहे हो। कल 50 लाख रुपए हमारी Fantasy Cricket Guru फैमिली ने Dream11 पे डिपॉजिट किया है, ये हम सबका मिला के है। और एक करोड़ पैंतालीस लाख, लगभग कल के बराबर ही एक करोड़ पैंतालीस लाख रुपए हमारी FCG फैमिली ने Dream11 पे विन किया है। मतलब धमाल मचा रखा है। तो अगर आज एक बार फिर से आपको विन करना है, सबसे पहले तो आपको Dream11 ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी, क्योंकि यहीं पे हम लोग विन कर रहे हैं। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में दे रखा है, ठीक है। अब कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में जो Dream11 का लिंक है, अगर आप उससे डाउनलोड करते हो तो आपको फ्री में 500 का बोनस मिलेगा, पहले डिपॉजिट पर 100% कैश बोनस मिलेगा। और भाई अगर आपने मेरे लिंक से साइन अप किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में जो मैंने दे रखा है, तो आपको पचास हजार रुपए का फ्री गिव मिलेगा। मतलब टीम बनाओ, फ्री में ज्वाइन करो, फ्री पैसे जीत के ले जाओ Dream11 से। तो जिसने अभी तक Dream11 को डाउनलोड नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में जाकर के डाउनलोड कर लीजिए। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं आपसे यहाँ पर ग्राउंड के बारे में। तो राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में मैच खेला जाएगा, वेदर क्लियर होगा। बाकी पिच की बात करें तो ये पिच आईपीएल में इसमें बहुत ज्यादा स्कोर्स नहीं बनते हैं, बट लास्ट के जो मैचेस यहाँ पर खेले गए हैं इंटरनेशनल वाले, हाई स्कोरिंग मैच रहे हैं और चेज भी हुए हैं, ठीक है। तो मैं मान के चल सकता हूँ कि एक अच्छी खासी बैटिंग विकेट है। यहाँ पर आपके स्पिन और पेसर्स को लगभग बराबर के विकेट मिलेंगे। आगे मैं आपको पूरे स्टेट्स दिखाऊंगा, पूरा डेटा दिखाऊंगा ताकि आपको थोड़ा अच्छा समझ में आ जाए। लास्ट के जो दो मैच खेले गए, दोनों मैच इंटरनेशनल मैच खेले गए और दोनों मैच चेजिंग वाली साइड ने जीते हैं, चेजिंग वाली साइड ने। अब एवरेज स्कोर देखो, एक सौ छियानवे का एवरेज स्कोर दो मैचों का, दोनों हाई स्कोरिंग रहे हैं और दोनों चेज भी किए गए हैं, ठीक है। जिसमें एक वेस्ट इंडीज ने दो सौ सात बनाए थे और इंडिया ने उसको चेज किया था। अब आईपीएल के मैच हम यहाँ पर देखें तो आईपीएल के मैच में आप देखो चौंसठ मैचों में एक सौ अट्ठावन का एवरेज स्कोर है, बहुत बड़ा नहीं है लेकिन ठीक है। अब यहाँ पर हाई स्कोर देखोगे आप दो सौ इकतीस का, लोवेस्ट स्कोर अस्सी रन का है। और इसमें आप देखोगे चौंसठ मैच में से आधे बार आधे बार एक सौ पचास से कम टोटल बना है। तो आईपीएल में बड़े स्कोर नहीं बनते, बाकी लास्ट के दो मैचों में यहाँ पर अच्छा खासा स्कोर बना है। आज पिच क्या होगी तो फाइनल पिच रिपोर्ट मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, इसलिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत जरूरी है। अब गाइज यहाँ पर हम बात करें पिछले चार मैचों की जो इस ग्राउंड पर खेले गए। लास्ट वाला मैच 25 सितंबर 2022 को खेला गया, ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ छियासी बनाया और इंडिया ने छह विकेट से मैच जीत लिया। इंडिया जीती है देखो छह विकेट से। इसमें पेसर्स को छह विकेट मिले हैं, स्पिनर्स को चार मिले हैं, थोड़ा सा पेसर्स आगे रहे हैं। उसके पहले 6 दिसंबर 2019 वेस्ट इंडीज ने दो सात बनाया, ये मैच भी इंडिया ने चेज किया।
ठीक है, तो दोनों बड़े टोटल इंडिया ने चेज किए हैं यहाँ पर। अब इसमें देखो तीन विकेट पेसर्स को मिले हैं और छह विकेट स्पिनर्स को मिले हैं। इसलिए बोल रहा हूं कि स्पिन वर्सेस पेस दोनों को यहाँ पर लगभग बराबर विकेट मिलते हैं, किसी में स्पिनर को मिल जाते हैं, किसी में पेसर्स को मिल जाते हैं। आज की पिच रिपोर्ट कैसी होगी वो टॉस के टाइम पे पता चली जाना है। मैंने टॉस के टाइम पे आपको टेलीग्राम पर डाल दूंगा कि आज पिच ऐसी है, उस तरीके से आपने स्पिनर लेने हैं या पेसर लेने हैं, ठीक है। तो मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें आपको यहाँ पर लंबी नहीं करूंगा, बहुत शॉर्ट में बताने की कोशिश करूंगा ताकि छोटा वीडियो बने और आपको देखने परेशान ना हो। पेसर्स को पच्चीस और स्पिनर्स को बीस विकेट मिले, तो आप समझ ही सकते हो कि यहाँ पर दोनों को लगभग बराबर रहा है। और अगर हम हेड टू हेड बात करें तो हेड टू हेड में भी दोनों टीमें बराबर हैं, आठ आठ मैच जीते हैं दोनों टीमों ने, और आखिरी के दोनों मैचों में दोनों टीमें बराबर हैं, दो दो मैच जीते हैं। अब पिछले चार मैच अगर हम देखें, उससे पहले हम देख लेते हैं कि लास्ट सीजन में दोनों टीम्स का परफॉर्मेंस क्या रहा था। राजस्थान रॉयल्स ने सेकंड नंबर पे फिनिश किया था और भाई ये टीम आठवें नंबर पे, तो राजस्थान रॉयल्स का परफॉर्मेंस काफी अच्छा था और इस बार भी मुझे लगता है कि राजस्थान की टीम इजीली शायद इस मैच को जीत सकती है। अब आगे हम बात करें यहाँ पर लास्ट के चार मैचेस की, तो चार मैचेस में से दो दो, दो मैच दोनों टीमों ने जीते हैं। बाकी परफॉर्मेंस की बात करें तो भाई देखो, एक तो ना सैमसन, ये बंदा कमाल करता है जब जब आपके हैदराबाद के अगेंस्ट खेलता है। पचपन रन, बयासी रन, अड़तालीस रन, छत्तीस रन, एक भी मैच में फ्लॉप नहीं हुआ सैमसन, याद रखना इस चीज को, ठीक है। बटलर है, बटलर लास्ट में पैंतीस बनाए थे, बाकी उसके अलावा आपको कोई इनिंग दिख नहीं रही है। हाँ, एक सेंचुरी और बनाई थी, तो बटलर और सैमसन दोनों इंपॉर्टेंट होंगे। बट बटलर के साथ एक ट्रेजेडी है, वो इस ग्राउंड पर परफॉर्म नहीं करता है, तो ये सोच के देख लेना कि बटलर को कैप्टन करना है या सैमसन को कैप्टन करना है। सैमसन भी अच्छा ऑप्शन होगा आज कैप्टनसी का, ठीक है। उसके बाद हम बात करें बॉलर्स की, तो आपके बॉलर्स में किसी का कोई रेगुलर परफॉर्म है नहीं, क्योंकि यहाँ पर आकर के लास्ट के दो सीजन में पूरी टीम चेंज हो गई है दोनों, तो इन मैचेस में आपको कोई प्लेयर दिखेगा नहीं खेलते हुए जो यहाँ पर खेले हैं, ठीक है। अब आगे हम चल लेते हैं सीधा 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 चल लेते हैं मैच प्रिडिक्शन पे। भाई आपको क्या लगता है आज कौन सी टीम मैच जीतेगी? मेरे को तो लग रहा है कि आज राजस्थान की टीम मैच जीत जाएगी, और इस नॉलेज का, इस फायदा कहां पर यार, प्रोबो पे जाऊंगा, प्रोबो पे बताऊंगा कि राजस्थान की टीम आज मैच जीतेगी। अगर राजस्थान मैच जीती तो मैं ढेर सारा पैसा कमा सकता हूं, जैसे रोजाना कमा रहा हूं। मैंने टेलीग्राम पे आपको प्रूफ भी डाले थे कि कैसे मैं ओपिनियन देकर पैसा कमा रहा हूं, ठीक है। तो आप भी जाओ प्रोबो पे, डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है, डाउनलोड करो और डाउनलोड करके खेलना स्टार्ट कर दो। इसके अलावा बहुत सारे क्वेश्चंस आपको प्रोबो पे देखने को मिलेंगे, जैसे कि हैदराबाद, अभी वहां पर जैसे कि हैदराबाद, क्या हैदराबाद की टीम आज राजस्थान के अगेंस्ट जीतेगी? मैं तो बोलूंगा नो, क्योंकि मैं राजस्थान को जिता रहा हूं। और इसके अलावा यहाँ पर क्वेश्चन है कि चहल क्या आज दो या उससे ज्यादा विकेट लेगा? चहल ले सकता है कि दो विकेट? यार ले लेगा बंदा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर यस करूंगा चहल को। बाकी उसके अलावा आप देखिए जॉस बटलर क्या हाफ सेंचुरी बनाएगा? मैं नो करूंगा जॉस बटलर को। आपको क्या करना है, आपको क्या लगता है कि हाफ सेंचुरी बनाएगा नहीं बनाएगा, आप उसके हिसाब से प्रोबो पे जाकर यस और नो कर सकते हो और पैसा कमा सकते हो। उसके अलावा हैदराबाद क्या पच्चीस या उससे ज्यादा रन बनाएगा पहले तीन ओवर्स में? हैदराबाद के लिए ओपनिंग कौन करता है?
आपका अभिषेक शर्मा है, आई थिंक बना लेगा 25 रन, तो इसको मैं यस करूंगा, ठीक है। आपको अगर लग रहा है नहीं बनेंगे तो आप नो करके भी पैसा कमा सकते हो। जो आपकी थिंकिंग है, जो आपका प्रेडिक्शन है, उसको आप यूज करो प्रोबो पे और जाकर के पैसा कमाओ। डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है, जाकर डाउनलोड करो, ठीक है। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं आपसे एक और फ्री गिव के बारे में। देखो मैं आपसे वीडियो में दो सिंपल सिंपल क्वेश्चन भी पूछता हूं, अगर आप दोनों क्वेश्चन का सही आंसर कर देते हो तो आप फ्री में फ्री में पैसा कमा सकते हो। तो आज का जो मेरा पहला क्वेश्चन है उसमें यही है कि आज के मैच में सबसे ज्यादा रन कौन बनाएगा और सबसे ज्यादा विकेट कौन निकालेगा। सोचो यार, कौन आंसर कर देना, बट अभी आंसर नहीं करना है, पहले दूसरा क्वेश्चन सुनना है तब आंसर करना है। और आंसर में आपका ये हैशटैग जरूर यूज होना चाहिए जो आप कमेंट कर रहे हो उसी के अंदर, S R R versus S R H Dream eleven, ठीक है। तो ये हैशटैग यूज होना चाहिए तभी आप एलिजिबल होगे विनर बनने के लिए। अब गाइस बात करें यहाँ पर प्लेइंग इलेवन की, तो सबसे पहले हम राजस्थान की प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। जायसवाल और जॉस बटलर ओपनिंग करेंगे। Jos Buttler, Jos the boss, her season में परफॉर्म करते हैं, उम्मीद है इस सीजन की भी शुरुआत अच्छी होगी। बाकी आज मेरे को जॉस पर डाउट है, क्यों है आगे मैं आपको दिखाऊंगा। संजू सैमसन कैप्टन है, पडिक्कल है, उसके बाद आपके रियान पराग है और सिमरन हेटमायर है, जैसन होल्डर है, फिर आपके अश्विन है, फिर आपके कुलदीप सेन है और ट्रेंट बोल्ट है और आपके चहल है। कुलदीप सेन की जगह पर नवदीप सैनी भी शायद खेल सकते हैं, अच्छे प्लेयर हैं और डोमेस्टिक में उनका अभी रिसेंट में काफी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, ठीक है। तो ये टीम है। अब यार एक और लोचा आ गया ना आईपीएल में, वो सब्स्टिट्यूट इंपैक्ट वाला प्लेयर, तो अगर पहले बैटिंग करेगी तो भाई एक एक्स्ट्रा बॉलर खिला लेंगे बाद में, अगर पहले बॉलिंग करेगी तो फिर एक एक्स्ट्रा बैट, बैट्समैन खिला लेंगे बाद में। तो 12 प्लेयर मान के चलो, मैं सिर्फ 11 की बात कर रहा हूं। अब जो भी सब्स्टिट्यूट होंगे उनमें से मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा प्लेयर है जो हाफ इनिंग के बाद प्लेइंग इलेवन में आने वाला है। अब यहां पर हम बात करें इस टीम की, तो सबसे पहले एक चीज देख लीजिएगा, इसमें लेफ्ट हैंडर्स हैं, तीन लेफ्ट हैंडर्स हैं। अगर कोई सामने right arm off break bowler हुआ तो उसको मौका मिलेगा जब जब ये बैटिंग के लिए आएंगे। अब यहां पर देख लीजिए इस टीम में से कौन कौन से बॉलर हैं जो मोस्ट ऑफ द ओवर्स डालने वाले हैं। बॉल्ट के चार कंफर्म है और आई थिंक चहल के भी लगभग चार ओवर होने चाहिए। और उसके अलावा आपके जैसन होल्डर हैं, जैसन होल्डर की भी चार होने चाहिए। कुलदीप सेन और अश्विन, अश्विन के ओवर आज कट सकते हैं क्योंकि सामने सारे के सारे राइट हैंड बैट्समैन हैं और ये right arm off break bowler हैं, तो इसलिए इनके ओवर कट सकते हैं। और इनके भी आपको अगर बॉलिंग अच्छी नहीं कराई या फिर अगर नवदीप सैनी खेले तो ओवर कट सकते हैं। चूंकि इसलिए कट सकते हैं, इनके पास एक और एक्स्ट्रा बॉलर होगा वो सब्स्टिट्यूट वाला, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, ये तीन बॉलर पूरे चार करने चाहिए। बाकी इसके अलावा मैं आपको टॉस के टाइम पे टेलीग्राम पे बता ही दूंगा कि किसके ओवर कटेंगे। अब देखो यार डेथ में कौन कराएगा, डेथ में आपका ट्रेंट बोल्ट और उनके साथ में आपके जैसन होल्डर या फिर Kuldeep, I think Jason Holder और आपके ट्रेंट बोल्ट कराने वाले हैं। अब गाइस हम देख लेते हैं कि इस टीम में से हमारी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे।
तो भाई मैं सी बिना आंख खोले जॉस बटलर को लूंगा, संजू सैमसन को लूंगा और पडिक्कल को लूंगा। आप चाहो तो जायसवाल को ले सकते हो, मैं पडिक्कल पे थोड़ा ज़्यादा भरोसा दिखाता हूँ। उस बाद मैं लूंगा जैसन होल्डर को, हेटमायर को ले सकते हो जिनका रिसेंट में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा था दुबई टी ट्वेंटी लीग में। उसके बाद अश्विन को ले सकते हो, मैं अश्विन को नहीं लूंगा क्योंकि मेरे को लग रहा है कि इनके ओवर कट सकते हैं। अगर कुछ और हुआ तो फिर मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। ट्रेंट बोल्ट को लूंगा, चहल को लूंगा। एक दो तीन चार पाँच छः, छः प्लेयर मैंने यहाँ से ले लिए। अब अगर आप सातवां लेना चाहते हो तो आपके पास अश्विन ऑप्शन है, हेटमायर ऑप्शन है, जायसवाल ऑप्शन है, बट मैं छह ही लूंगा, ठीक है। या फिर आप इन छह में से किसी को ड्रॉप करके और कोई प्लेयर भी ले सकते हो, आपकी मर्जी है। बाकी फिलहाल मेरे को ये अच्छे लग रहे हैं और क्यों अच्छे लग रहे हैं मैं आपको आगे दिखा भी देता हूँ क्यों मैं इनको ले रहा हूँ। आपके जायसवाल, जायसवाल के नंबर्स उतने अच्छे नहीं होते आईपीएल में। एक आधी मैच में इन्होंने परफॉर्म किया है, लास्ट के तीन मैचों में से एक में छत्तीस बनाए तो, तो बाकी बाईस का एवरेज है हैदराबाद के अगेंस्ट। और अभी फिलहाल ये सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी खेल के आ रहे हैं, एक मैच में पैंतालीस बनाए, बाकी उसके अलावा यहाँ भी ये फ्लॉप है। तो ले सकते हो ग्रैंड लीग वगैरह में या मिनी जीएल में, बाकी स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की होंगे। जॉस बटलर, देखो जॉस द बॉस रिसेंट इनका ठीक है, काफी अच्छा है, बहुत अच्छा है, और हेड टू हेड भी काफी अच्छा है, लास्ट के दो मैचों में काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। भाई ये इस ग्राउंड पर परफॉर्म नहीं करता, हाई स्कोर ग्यारह है पिछले चार मैचों में हैदराबाद में, तो इसको देखते हुए आप सैमसन को कैप्टन कर सकते हो। क्यों? देखो सैमसन की हेड टू हेड इनिंग देखो, पचपन, बयासी, अड़तालीस, छत्तीस, छब्बीस, और इस ग्राउंड पे इनिंग देखो सैमसन की एक सौ दो, उनचास, बयालीस, चौंतीस नॉट आउट, बंदा छाया हुआ है भाई। तो लोग बहुत कम इनको कैप्टन करेंगे। बाकी आप देखो रिस्की तो यार हर प्लेयर होता है, ये भी आउट हो सकता है, ये भी आउट हो सकता है, बट आपने देखना होता है कि चांस किसके हैं। तो इन दोनों को आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, या फिर आप थोड़ा सा रिस्क लेते हुए सैमसन को भी कैप्टन कर सकते हो, ठीक है। बाकी होगा रिस्क ही सैमसन को कैप्टन करना, ये आप याद रखना, कभी मेरे को आगे बाद में गाली देना स्टार्ट कर दो। वो बाद आपके बात करें यहाँ पर हम देवदत्त पडिक्कल की। देवदत्त पडिक्कल का परफॉर्मेंस ठीक है और हेड टू हेड में भी लास्ट के दोनों मैचों में इकतालीस इकतालीस बनाए हैं, तो ठीक ठाक है, आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद रियान पराग है, रियान पराग का परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, बहुत अच्छा है। पिछहत्तर रन, ये मैं डोमेस्टिक की बात कर रहा हूँ जो अभी रिसेंट में खेला है, दो विकेट दो रन, उनचास रन एक विकेट, बावन रन एक विकेट, अट्ठाईस रन एक विकेट, तो ऑलराउंडर परफॉर्मेंस है। और हेड टू हेड में आप देखोगे तो इन्होंने छह मैचों में तीस के एवरेज से रन बनाए हैं, तो ठीक है, आप ट्राई कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि यार देवदत्त को भी नहीं लूँ तो आप रियान पराग को ले सकते हो। बाद आपके हेटमायर है, हेटमायर का परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा था दुबई टी ट्वेंटी लीग में, और हेड टू हेड में आप देखोगे तो तैंतीस का एवरेज है, ठीक है। और ग्राउंड पे भी इन्होंने दो मैचों में एक में छप्पन बनाए हैं, तो हेटमायर थोड़ा सा डाउन आते हैं, बट इंपैक्ट वाले प्लेयर है, कभी भी आपको हार्ड हिटिंग करके पॉइंट देके जाएंगे। जैसन होल्डर है, जैसन होल्डर ऑलराउंडर परफॉर्मेंस करते हैं। अगर हम लास्ट की हेड टू हेड इनिंग देखें तो आठ रन बनाए, तीन विकेट लिए, दो विकेट लिए, फिर उसके बाद दो विकेट लिए, तो ठीक ठाक इनका परफॉर्मेंस है। बाकी रिसेंट में भी इनको विकेट मिले हैं साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट। और अगर वेन्यू की बात करें तो वेन्यू पे फ्लॉप है, वेन्यू पे दो मैचों में अभी तक एक भी विकेट जैसन होल्डर को नहीं मिला है। फिर आते हैं आपके अश्विन की तरफ। अश्विन थोड़ा सा विकेट लेस चल रहे हैं, हेड टू हेड में पिछले चार मैचों से विकेट लेस है, कोई विकेट मिला ही नहीं है हेड टू हेड में, ठीक है। और बाकी रिसेंट परफॉर्मेंस ठीक है, वर्ल्ड कप में छह विकेट मिल गए थे इनको पांच मैचों में।
कुलदीप सेन है, कुलदीप सेन का रिसेंट परफॉर्मेंस देखो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के पांच मैचों में सिर्फ दो विकेट मिले हैं, इसलिए बोल रहा हूँ उनकी जगह पर नवदीप सैनी वगैरह को खिला लेना चाहिए जिनका परफॉर्मेंस काफी अच्छा होता है हेड टू हेड, और इस ग्राउंड पर पहली बार खेलेंगे। उसके बाद आपके आते हैं ट्रेंट बॉल्ट। ट्रेंट बॉल्ट भाई बंदा गजब है, हेड टू हेड देखो दो विकेट एक विकेट तीन विकेट दो विकेट एक विकेट, नौ मैचों में ग्यारह विकेट, काफी अच्छा है। वेन्यू पे थोड़ा सा ये चकरा जाता है, तीन मैचों में एक विकेट मिला है इसको भी, ठीक है। फिर आते हैं आपके चहल की तरफ। चहल का परफॉर्मेंस रिसेंट में ठीक है और इस टीम के अगेंस्ट भी काफी अच्छा है, अठारह मैचों में बीस विकेट, और इस ग्राउंड पे भी इन्होंने काफी अच्छे विकेट निकाले हुए, इसलिए मैं चहल को ट्राई कर रहा हूँ, मैं अश्विन के साथ नहीं जाऊंगा। अब गाइस आगे बात करें बाकी प्लेयर की जो स्क्वाड में है जिनको चांस मिल सकता है, तो आपके अब्दुल बासित हैं, फिर आपके मुरुगन अश्विन है, के एम आसिफ हैं। के एम आसिफ ये राइट आर्म फास्ट मीडियम है, तो आप इनको खिला सकते हो नवदीप कुलदीप सैनी की जगह पर। कुलदीप सैनी की जगह पर तीन विकेट एक विकेट तीन विकेट एक विकेट दो विकेट, बहुत अच्छा इनका रिसेंट परफॉर्मेंस रहा था सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में। करियप्पा है, ये लेग स्पिनर है, इनका भी परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, बट मेरे हिसाब से इनकी जगह नहीं बन पाएगी। और फेरेरा है, ये साउथ अफ्रीका के हैं, इनको तो शायद चांस ना मिले। फिर आते हैं आपके आगे ध्रुव जुरैल है, ओबैद मैकी है, और उसके बाद जॉय रूट है, नवदीप सैनी। नवदीप सैनी का रिसेंट परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, तो नवदीप सैनी या फिर आपके जो मैंने उधर दिखाए इन दोनों में से किसी को खिला सकते हो आप कुलदीप सैनी की जगह पर। फिर संदीप शर्मा है, संदीप शर्मा भी ठीक ठाक खेलते हैं और हैदराबाद के लिए खेलते हुए काफ़ी अच्छा इनको एक्सपीरियंस, तो उस चीज़ का फ़ायदा ही उठा सकते हैं, हैदराबाद के अगेंस्ट यूज़ कर सकते हैं। आकाश है, फिर आपके कुलदीप यादव है, एडम जंपा है, इनको शायद चांस नहीं मिलेगा। एडम जंपा के नंबर्स बहुत अच्छे हैं बट इनकी जगह बन नहीं पा रही है क्योंकि चहल और आपके दोनों हैं अश्विन, तो एडम जंपा को बैठने पड़ेगा। अदरवाइज अभी जो दुबई में इन्होंने लीग खेली थी उसमें काफ़ी अच्छे विकेट निकाले थे और हेड टू हेड में दो मैचों में जंपा ने हेड टू हेड में दो मैचों में सात विकेट लिए हैं, तो <laughs> ये चीज़ शायद काम ना आए क्योंकि नंबर ही ना पड़े टीम में। अब देखो बात करें हम यहाँ पर हैदराबाद की टीम की, तो इसमें एडन मार्करम, मार्को जेंसन और हेनरी क्लासन तीनों साउथ अफ्रीका के प्लेयर नहीं खेलेंगे, तो उनके बिना टीम खेलेगी। अब आगे क्या प्लेइंग इलेवन हो सकती है हम बात कर लेते हैं। मार्करम नहीं है तो आपके कैप्टन होंगे भुवनेश्वर कुमार, प्लेइंग इलेवन होगी अभिषेक शर्मा और मयंक अग्रवाल ओपनिंग करेंगे। उसके बाद राहुल त्रिपाठी है, फिर आपके ग्लेन फिलिप्स हैं, हैरी ब्रूक है, अब्दुल समद है, वाशिंगटन सुंदर है, भुवनेश्वर, आदिल राशिद, उमरान मलिक और फजल फारूकी। ये इनकी प्लेइंग इलेवन इस मैच में होनी चाहिए। अब देखो इनके पास भी वही सब्स्टिट्यूट वाला ऑप्शन होगा, तो इनके पास भी एक एक्स्ट्रा बॉलर, एक एक्स्ट्रा बैट्समैन होगा, ठीक है। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं कि इस टीम में मोस्ट ऑफ द ओवर्स कौन कौन से प्लेयर डालने वाले हैं। देखो उमरान के चार आएंगे, फजल हक फारूकी खेलते हैं तो इनके चार आएंगे, आदिल राशिद के भी चार ओवर आ जाने चाहिए, लेग स्पिनर काफी अच्छे हैं, और भुवनेश्वर तो कैप्टन है भाई, कैप्टन के चार आएंगे। अब Washington Sundar right arm off break bowler है, सामने तीन लेफ्ट हैंडर्स हैं, जब जब लेफ्ट हैंडर्स खेलेंगे वाशिंगटन सुंदर बॉलिंग पे आएंगे, और भाई बाकी जो ओवर है वो डालेगा जो आपका इंपैक्ट वाला प्लेयर होगा, सब्स्टिट्यूट प्लेयर होगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि इस टीम से हमारी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे।
देखो मैं मयंक अग्रवाल को लूंगा, मैं राहुल त्रिपाठी को लूंगा और मैं हैरी ब्रूक को लूंगा। मैं इन तीन बैट्समैन के साथ जाऊंगा। फिर मैं थोड़ा सा आता हूं बॉलिंग में, मैं उमरान मलिक को लूंगा और यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ वाशिंगटन को लूँ, भुवनेश्वर को लूँ या फजल फारूकी को लूँ, इनके साथ में अभी कंफ्यूज हूँ। ये चार प्लेयर मेरे हैं, बाकी इनमें से किसी एक को लूंगा। जो भी होगा मैं फाइनल आपको टेलीग्राम पर टॉस के टाइम पे बता दूंगा, ठीक है। तो ये है। अब गाइस आगे हम देख लेते हैं इस टीम में। देखो ये लेफ्ट हैंड बैट्समैन अभिषेक शर्मा, बाकी सारे राइट ही हैं और इसलिए बोल रहा हूँ कि अश्विन के ओवर कट सकते हैं, ठीक है। बाकी बॉलिंग की बात करें तो ये लेग स्पिनर हैं और ये राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलर हैं, तो लेफ्टीज के अगेंस्ट बॉलिंग कराएंगे। अब आगे हम देख लेते हैं आपसे यहाँ पर कि मैं क्यों किसको ले रहा हूँ, ताकि आपको थोड़ा सा चीज़ें ईजी हो जाएं टीम बनाने में। अभिषेक शर्मा रिसेंट फॉर्म देखो तो डिसेंट है, बहुत अच्छा नहीं है, बहुत खराब नहीं है। बाकी अगेंस्ट आरआर देखो तो बहुत ही खराब है। आपने तीन मैचों में तीस रन बनाए, वो भी सिर्फ दो मैचों में, ठीक है। और विकेट आपको मिला नहीं है। एट वेन्यू आप देखोगे तो एट वेन्यू पे भी बहुत खराब परफॉर्मेंस है अभिषेक शर्मा का, रन ही नहीं बने। मयंक अग्रवाल देखिए, Mayank Agarwal recent form below average है, अगेंस्ट काफी अच्छा है, पंद्रह सड़सठ एक सौ छः, मतलब हाई सेंचुरी भी मारी हुई है, तो इकतीस का एवरेज है। वेन्यू पे इनका भी परफॉर्मेंस बहुत खराब है, दस मैचों में सिर्फ बीस का एवरेज है मयंक अग्रवाल। फिर आते हैं आपके राहुल त्रिपाठी हैं। राहुल त्रिपाठी को आप देखिए, राहुल त्रिपाठी काफी अटैकिंग प्लेयर है और हालांकि फिर भी देखो इस टीम में ना कोई प्लेयर आपको अच्छा दिखेगा ही नहीं जिसके अच्छे नंबर्स हो। त्रिपाठी रिसेंट एक मैच में चौवालीस, दो में फ्लॉप। अगेंस्ट आरआर एक में छत्तीस, एक में उनतालीस, दो में फ्लॉप, ठीक है, अगेंस्ट तो ठीक ही है। एट वेन्यू आप देखो सत्रह तीन एक, मतलब फ्लॉप ही है वेन्यू पे। अब उसके बाद आप, आप देखिए ग्लैन फिलिप, ग्लैन फिलिप के नंबर्स भी उतने अच्छे नहीं है, दो रन, पांच रन, सत्रह रन, चौवन रन, एक मैच में चौवन बनाया, बाकी सब में फ्लॉप इंडिया के अगेंस्ट। पहली बार यहाँ पे खेलेंगे। हैरी ब्रुक, इनके भी नंबर्स अच्छे नहीं है रिसेंट के, बीस रन, चार रन, सात रन, अठारह रन, सात विकेट। ये वर्ल्ड कप में इन्होंने लास्ट मैच खेले थे। हालांकि अगर इनके सामने पाकिस्तान के बॉलर आ जाए ना तो इनको बॉल नहीं, फुटबॉल नहीं, पता नहीं क्या दिखता है पाकिस्तान वालों को तो ये। उसके बाद अब्दुल समद है, अब्दुल समद के नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं रिसेंट वाले और इस ग्राउंड पे हालांकि पहली बार खेलेंगे, हेड टू हेड में भी कुछ खास नहीं किया। बाकी सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी में सी ठीक है, बट इनकी जगह शायद स्मॉल लीग में बनती नहीं है। फिर आपके वाशिंगटन सुंदर आते हैं, इनका परफॉर्मेंस गजब रहा है, दस रन एक विकेट, पचास रन दो विकेट एक विकेट, ये न्यूजीलैंड के अगेंस्ट। और अगेंस्ट आपके आरआर चालीस रन एक विकेट, दो मैचों में नहीं मिला, फिर पैंतीस रन इस ग्राउंड पर थोड़ा सा तीन मैचों में एक विकेट मिला है। फिर आते हैं आपके भुवनेश्वर कुमार, भुवनेश्वर कुमार का परफॉर्मेंस बिलो एवरेज होता है। हेड टू हेड में पिछले पांच मैचों में दो ही विकेट मिले हैं और इस ग्राउंड पर पिछले पांच मैचों में तीन ही विकेट मिले हैं और रिसेंट भी कुछ खास है नहीं, पांच मैचों में दो ही विकेट मिले हैं। तो आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बाकी मेरे लिए रिस्की होंगे। आदिल राशिद है, इनके भी नंबर्स कुछ खास नहीं है, पिछले दो मैच तीन मैचों में दो विकेट मिले हैं, हालांकि उसके पहले दो मैचों में तीन विकेट मिले थे, तो अच्छे प्लेयर हैं अगर खेलते हैं तो। फिर आते हैं उमरान मलिक, ये गजब है भाई, दो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट इंटरनेशनल लेके आ रहे हैं। अगेंस्ट आरआर एक ही मैच खेला, दो विकेट लिए, तो ये कंफर्म है मेरी टीम में। उस बाद फजल फारूकी, इनका परफॉर्मेंस भी गजब रहा है। पाकिस्तान के अगेंस्ट तीन मैचों में पांच विकेट, उसके पहले दो मैचों में दो विकेट, तो ये दोनों पेसर्स अच्छे हैं। बाकी उसके अलावा वाशिंगटन सुंदर अच्छे हैं और बाकी तो ऐसे ही है, अच्छे प्लेयर है, बाकी नंबर्स अच्छे नहीं है। अब गाइस इसके अलावा आप देखिए इनके स्क्वाड, अनमोल प्रीत सिंह है, मयंक डागर है, अकील हुसैन है, इनमें से शायद कोई ना खेले। मयंक डागर अगर खेलते हैं लेफ्ट आर्म ऑफ ब्रेक तो इनके नंबर्स देख लीजिए, हर मैच में दो विकेट लिया था लास्ट के सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में। और अनमोल प्रीत के भी नंबर्स काफी अच्छे हैं सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के। उसके बाद आपके अकील हुसैन है, अकील हुसैन शायद नहीं खेलेंगे। नटराजन अगर खेलते हैं तो इनके नंबर्स काफी अच्छे हैं, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, तो इनको टीम को ट्राई करना चाहिए। अब आगे देखिए मार्को जेंसन है, कार्तिक त्यागी है, कार्तिक त्यागी का ठीक है। उसके बाद हेनरिक क्लासन है, हेनरिक क्लासन नहीं खेलेंगे, मयंक मार्कंडे ये भी नहीं खेलेंगे, एडन मार्कम ये भी नहीं खेलेंगे। अब गाइज आपके नीतीश कुमार रेड्डी हैं, इनका कुछ खास है नहीं, ये खेलेंगे नहीं। सनवीर सिंह है, ये भी नहीं खेलेंगे। फिर आते हैं आपके विरांत विवरांत शर्मा, इनके भी परफॉर्मेंस तो ठीक है, ऑलराउंडर है, विकेट भी निकालते, रन भी बनाते हैं, तो लेग स्पिनर आप ट्राई कर सकते हो, हालांकि मेरे हिसाब से जगह नहीं बन पाएगी। और समर्थ है, फिर आपके उपेंद्र यादव हैं, तो इनमें से कोई खेलेगा नहीं। अब गाइस दोनों ही टीम्स की मैंने बात कर ली, पहले पिच डिसाइड डिस्कस करी, फिर ग्राउंड करा, फिर आपसे मैच प्रिडिक्शन करा, फिर प्लेइंग इलेवन करी, फिर प्लेयर का कर लिया। अब डिटेल में करिए। अब मेरे हिसाब से आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए किसको लेना है किसको ड्रॉप करना है। और इसलिए बोलता हूँ पूरी वीडियो देखोगे तो हमेशा प्रॉफिट में रहोगे, हमेशा विन करोगे। अब प्लेयर बैटल भी डिस्कस कर लेते हैं। तो प्लेयर बैटल में आपको कुछ खास दिखेगा नहीं। चहल ने इक्यावन बॉल में छियासी रन खर्च करे अग्रवाल के सामने, तो छह बार आउट भी किया है, तो चहल के सामने थोड़ा सा ये परेशान होंगे। अश्विन ने भी अग्रवाल को उनतालीस बॉल में तीन बार आउट किया है। बाकी और कोई नंबर्स आपको कुछ खास दिखेंगे नहीं। अब गाइज आगे आपका second give question, second give question क्या है, आज जॉस बटलर Dream11 पे कितने पॉइंट देंगे? भाई दिमाग लगाओ, कितने रन बना सकते हैं, कितना पॉइंट दे सकता है। अब आप कमेंट सेक्शन में जाओ, दो क्वेश्चन मैंने पूछे, दोनों क्वेश्चंस का आंसर दो। अगर आपका आंसर सही हुआ तो आपको फ्री में गिवअवेज मिलने वाला है। ये जरूर अपने कमेंट में, ताकि आप डिस्क्वालीफाई ना हो। अब गाइस बात करें यहाँ पर टीम के बारे में, जो इस वक्त मैंने Dream11 पे टीम बनाई हुई है, तो इसमें विकेट कीपर मैंने जॉस बटलर और आपके संजू सैमसन दोनों को लिया हुआ है। बैटिंग में पडिक्कल है, त्रिपाठी है, मयंक अग्रवाल है, हैरी ब्रूक है। आप चाहो तो यहाँ पर अभिषेक शर्मा को ट्राई कर सकते हो या फिर आप जायसवाल को ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में वाशिंगटन सुंदर है, जैस जैसन होल्डर है। बॉलर में उमरान मलिक, ट्रेंट बोल्ट और चहल। यहाँ पर आपके पास भुवनेश्वर एक अच्छा ऑप्शन है, आप उसको ट्राई कर सकते हो। बाकी फिलहाल मेरी ये टीम है, इसमें कैप्टन मैं कंफ्यूज हूँ, जॉस को करूँ या सैमसन को करूँ। आप मेरे को कमेंट में बताओ यार किसको करना चाहिए कैप्टन, ठीक है। वाइस कैप्टन आप इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, या मयंक अग्रवाल और देवदत्त पडिक्कल भी काफी अच्छे ऑप्शन है। तो गाइस ये टीम है। अब इसमें जो भी चेंज होगा, जैसे भी चेंज होगा, फाइनल चेंज में आपको टेलीग्राम पर फाइनल टीम डाल दूंगा। तो जिस भाई ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया, जल्दी जाओ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में जाकर के fantasy cricket Guru Telegram channel join कर लो। अगर लिंक से ज्वाइन नहीं हो रहा तो आप टेलीग्राम पर सर्च कर लेना, Fantasy Cricket Guru आपको मिल जाएगा, ठीक है। और भाई इस वीडियो को शेयर कर दिया करो यार, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, जहां पर भी आप कर सकते हो। तो मिलते हैं टेलीग्राम पर, बेस्ट ऑफ लक।